हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel knowledge with Sandeep Nagar में। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लाया हूँ kingdom fungi के previous year questions. तो neet 2020 तक जितने भी kingdom fungi topic से previous year questions आए हैं, टोटल 2020 तक के जो क्वेश्चन है वो 26 क्वेश्चन है। तो आज हम उन 26 क्वेश्चन को करते हैं और साथ में ही मैं सारे ऑप्शंस को भी कंप्लीट एक्सप्लेन करता चलूँगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका, इससे पहले क्वेश्चंस को देखने के लिए जो इस चैप्टर के biological classification चैप्टर के 75 क्वेश्चन इससे पहले टॉपिक को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाए और वहाँ से आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चंस को। तो आज हम जो कर रहे हैं वो 76 क्वेश्चन से करते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है आपका इस वीडियो का, which of the following statement is incorrect. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। Yeast have filamentous bodies with long thread like hyphae. तो एक बार आप इस क्वेश्चन का अनुमान लगाएँ कि आपका कौन सा सही है, तो उसके बाद में तब हम बात करते हैं। तो चलो देखो मैं आपको इस, इसका आंसर बताता हूँ। तो जो यीस्ट होती है, सबसे पहले बात करते हैं यीस्ट के बारे में। यीस्ट जो होती है उसकी फिलामेंटियस बॉडी नहीं होती है, वो नॉन फिलामेंटियस बॉडी का होता है यीस्ट, और वो कोई भी हाइफी स्ट्रक्चर नहीं बनाता है क्योंकि वो यूनिसेलुलर है। तो जो मल्टी यूनिसेलुलर है वो हाइफी स्ट्रक्चर नहीं बनाएगा और वो फिलामेंटियस बॉडी में नहीं है, वो ओवल शेप का या फिर, अ, एक तरीके से हम बोलेंगे स्पेरिकल शेप का हमें देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले इसका जो आंसर है यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए करेक्ट है। तो आगे के और ऑप्शंस को मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। Morels and truffles are edible delicates. क्या मॉरेल्स और ट्रुफेल्स को एक तरीके से खाने के योग्य हैं? वो मॉरेल्स और ट्रुफेल्स, ट्रुफेल्स जो आते हैं वो मशरूम के अंदर आते हैं और मशरूम को हम खाने के योग्य पदार्थ मानते हैं। तो ये भी सही है, करेक्ट है, इनकरेक्ट नहीं है। इसके बाद देखते हैं आपका Claviceps is a source of many alkaloid and LSD. तो जो आपका क्लेविसेप्स है ये एल्कलॉइड का सोर्स है या फिर एलएसडी, ये ड्रग बनाता है, इसका हम यूज ड्रग बनाने के लिए करते हैं। तो ये भी ऑप्शन यहाँ से सही था। इसके बाद था आपका ये करेक्ट, सॉरी ऑप्शन सही नहीं है, यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा इसलिए ऑप्शन ए ही सही है। इसके बाद आपका conidia are produce exogenously and ascospore endogenously. तो यहाँ पे बताया जो कॉनिडिया होते हैं वो जो स्पोर प्रोड्यूस करते हैं वो अपने बाहर वाले रीजन में करते हैं, और जो वहाँ पे एस्कोस्पोर जो होते हैं वो आपके अंदर वाले रीजन में स्पोर प्रोड्यूस करते हैं। तो ये ऑप्शन भी यहाँ से कॉनिडिया के लिए इसके लिए सही स्टेटमेंट है, बट यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट थी वो आपकी ए ऑप्शन थी, इसलिए यहाँ का आंसर जो है वो ए है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब नेक्स्ट 77 क्वेश्चन, तो हमको कॉलम मैच करने हैं यहाँ पे आपको। तो सबसे फर्स्ट जो आपका है मैच द कॉलम है, कॉलम को मैच करेंगे हम। सेप्रोफाइट कौन सा होते हैं? सेप्रोफाइट वो होते हैं जो डेड और डिके मटेरियल को खाने का काम करते हैं। तो सबसे पहले आपका ये लिख रहा, फर्स्ट वाला जो ए है वो सेकंड से कंपेयर कर रहा है decomposition of dead organic material. तो डेड ऑर्गेनिक मटेरियल को खाने वाले को हम सेप्रोफाइट बोलते हैं। पैरासाइट कौन से होते हैं? जो दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म पे रहें, तो प्लांट के ऊपर रहने वाले को हम पैरासाइट बोलते हैं। इसके बाद लाइकन क्या है? लाइकन आपका सिम्बायोटिक एसोसिएशन है फंगी का और एल्गी का, तो इसका फोर्थ है। और माइक्रोराइजा जो होता है वो आपका सिम्बायोटिक एसोसिएशन है फंगी और प्लांट रूट का। तो यहाँ से देखते हैं हम, सेकंड का, अ, फर्स्ट ए का थर्ड है और बी का ए का, सॉरी ए का सेकंड है और बी का थर्ड है। तो यहाँ पे आप मैच कीजिए, यहाँ पे अपना, तो इसका जो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो करेक्ट है आपका ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट है। वैसे मैंने सारे आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं ऊपर। इसके बाद आता है आपका क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 78। 78 क्वेश्चन है आपका। इस क्वेश्चन के अंदर which following, which among the following is not a prokaryote. तो आपको देखना है कौन सा इसके अंदर से प्रोकैरियोट नहीं है। तो देखो यहाँ पे बात करते हैं हम सैक्रोमाइसिस। सैक्रोमाइसिस सर्विसिस एक फंगी है, ये क्या है भाई? ये यूकैरियोट है, ठीक है। तो जो सैक्रोमाइसिस फंगी होती है, सैक्रोमाइसिस सर्विसी एक यीस्ट है, तो ये क्या है आपका यूकैरियोट है, तो ये प्रोकैरियोट नहीं है। तो यहीं से आपका ऑप्शन ए सही है। बट और के बारे में बात कर लेते हैं हम। माइकोबैक्टीरियम ये एक बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया क्या होते हैं? प्रोकैरियोट हैं। नोस्टोक भी बैक्टीरिया है, ये भी प्रोकैरियोट है। और आपका ऑसिटलेरिया भी बैक्टीरिया है और ये भी क्या है आपका प्रयोग, ये सॉरी ये भी प्रोकैरियोट है। तो यहाँ से जो प्रोकैरियोट नहीं है वो कौन सा है? सैक्रोमाइसिस सर्विसी जो यीस्ट है वो प्रोकैरियोटिक नहीं होती है। तो यहाँ से ऑप्शन ए सही है। वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको सारे क्वेश्चंस समझ में आएँगे अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन 79। तो 79 क्वेश्चन को देखते हैं अब हम। After karyogamy followed by meiosis spores are produce exogenously in. तो जो कैरियोगेमी होता है, कैरियोगेमी का मतलब क्या होता है? फ्यूजन ऑफ गेमी का मतलब फ्यूजन हो गया, कैरियो कार्यो का मतलब होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बीच में जो फ्यूजन होता है उसे हम कैरियोगेमी बोलते हैं। तो वो मियोसिस को फॉलो करता है, उसके बाद में पहले न्यूक्लियस का फ्यूजन होगा, फिर वहां पे मियोसिस होने को देखने को मिलेगी हमें। स्पोर्स आर प्रोड्यूस एक्सोजीनियसली, तो वहां पे जो स्पोर्स होते हैं वो एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, तो वो किसके अंदर होते हैं? तो वो होते हैं आपके ऑप्शन सी, यहाँ पे एग्रीकस, एग्रीकस के अंदर हमें ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो एग्रीकस के अंदर हमें ये देखने को मिलता है। अब यहाँ पे इसका जो ऑप्शन सही है वो एग्रीकस सही है। इसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन 80।
80 के अंदर क्वेश्चन में which one of the following is wrong for fungi. तो देखिए इनमें से कौन सा जो है वो फंगी के लिए रॉन्ग है। तो दे आर यूकैरियोटिक, फंगी जबकि यूकैरियोटिक है तो ये तो सही है। इसके बाद है all fungi possess a purely cellulosic cell wall. क्या जो सभी फंगी होती है उनकी सेल वॉल सेलुलोजिक बन, सेलुलोज से बनी होती है, सेलुलोजिक होती है। अगले ऑप्शन को चेक कीजिए एक बार। दे आर हेट्रोट्रॉपिक, सारी फंगी हेट्रोट्रॉपिक होती हैं, वो अपने भोजन के लिए दूसरों पर डिपेंड करती है, तो ये भी सही है आपका यहाँ से। They are both unicellular and multicellular, fungi unicellular मिलती है आपको, मल्टीसेलुलर मिलती है, ये भी बात सही है। तो यहाँ से जो ऑप्शन जो रॉन्ग है वो आपका ऑप्शन बी रॉन्ग है, तो इसलिए इस क्वेश्चन में रॉन्ग पूछा है और इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो ऑन बी। तो यहाँ पे बात करें हम फंगी की जो सेल वॉल बनी होती है वो काइटिन की बनी होती है, फंगी की सेल वॉल काइटिन की बनी होती है। तो यहाँ पे सेलुलोजिक दिया हुआ है इसका, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो बी है। आप देख रहे हो मैंने सारे क्वेश्चंस को मेंशन किया हुआ है। ये क्वेश्चन आपका neet सेकंड के अंदर 2016 में आया, ये 2018 में आया, इससे पहला वाला क्वेश्चन। तो जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ kingdom fungi से 26 क्वेश्चन 2020 तक previous year neet के अंदर ये सारे आए हुए हैं आपके। 2021 के लिए मैं अलग से, जो 2021 का paper आया है उसके लिए मैं अलग से आपको सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करा दूँगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। 81 क्वेश्चन है आपका, which of the following statement is wrong. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट रॉन्ग है? तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं eubacteria is also called false bacteria. तो आप एक बार अनुमान कीजिए कौन सा आंसर है आपका, तब बताते हैं हम। इसके बाद है phycomycetes are also called algal fungi. तो ये एल्गल फंगी होता है, फाइकोमाइसीट्स को हम एल्गल फंगी बोलते हैं, ये सही है। साइनोबैक्टीरिया को हम ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, ये भी सही है। गोल्डन एल्गी को हम डेस्मिड्स बोलते हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पे जो रॉन्ग पूछा है तो रॉन्ग के लिए हमारा जो है वो ऑप्शन ए सही है। You bacteria जो होते हैं वो फॉल्स बैक्टीरिया नहीं होते हैं, you bacteria को हम क्या बोलते हैं, ट्रू बैक्टीरिया। तो option A is correct of this question. Next है आपका 82 क्वेश्चन, 82 को देखते हैं अब हम। 82 के अंदर one of the major component of cell wall is most fungi. तो सबसे ज़्यादा कंपोनेंट कौन सा कंपोनेंट है जिस जो कि फंगी की सेल वॉल को बनाने का काम करता है, ये अभी आपको बताया था। सेलुलोज ये भी गलत है, हेमोसेलुलोज ये भी गलत है, पेप्टिडोग्लाइकन ये भी गलत है। यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा केवल काइटिन। तो जो फंगी की जो सेल वॉल बनी होती है वो काइटिन की बनी होती है। और ये क्वेश्चन आपका neet के फर्स्ट paper में 2016 के अंदर आया हुआ है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है imperfect fungi Which are decomposer of litter and help in mineral cycling belong. तो हमें सबसे पहले देखना इम्परफेक्ट फंगी कौन सी है, इम्परफेक्ट फंगी जो कि डिकम्पोजर्स के रूप में, रूप में यूज हो रही है और मिनरल साइकिल भी वो कराने में हेल्प करती है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम डायरेक्ट जो इम्परफेक्ट फंगी होती है वो हमारी है ऑप्शन सी यहाँ से सही है, ड्यूट्रोमाइसाइट्स जो माइसीट्स जो होती है वो आपकी इम्परफेक्ट फंगी होती है। इसको हम इम्परफेक्ट क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमारे पास में फंगी की जो ये और बाकी के जो फाइलम दे रखे हैं आपके फाइकोमाइसीट्स, एस्कोमाइसीट्स और बेसिडोमाइसीट्स, इन तीनों के अंदर सेक्सुअल स्टेज होती है, बट ड्यूट्रोमाइसीट्स के अंदर सेक्सुअल स्टेज नहीं होती, इसलिए इसको हम इम्परफेक्ट फंगी बोलते हैं। जबकि मोस्टली फंगी के अंदर आपको सेक्सुअल फेज देखने को मिलेगा, उनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा। इसके बाद क्वेश्चन है आपका 84, तो यहाँ से 83 का जो आंसर था वो सी ऑप्शन करेक्ट था। 84 है आपका चूज द रॉन्ग स्टेटमेंट, आपको रॉन्ग स्टेटमेंट चूज करनी है। तो देखते हैं रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सी है आपकी। सबसे पहला ऑप्शन है morels and truffles are poisonous mushroom. Morels और मॉरल्स और ट्रूफेल्स जो होते हैं वो क्या वो पॉइजनस फंगी हैं? तो एक बार देख लेते हैं आगे। <clears throat> यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट देखनी है हमको। Yeast is unicellular and useful in fermentation. Yeast जो होता है यूनिसेलुलर, मैंने अभी बताया था, बिल्कुल सही है, यीस्ट जो है यूनिसेलुलर होता है और इसका यूज हम फर्मेंटेशन करने के लिए करते हैं। इसके थ्रू हम एल्कोहल भी बनाते हैं फ्रूट्स वगैरह को फर्मेंट करके, इसके थ्रू हम बेकरी मटेरियल भी बनाते हैं ब्रेड को फर्मेंट करके। तो यहाँ से ये तो सही स्टेटमेंट है। Penicillium is multicellular, penicillium multicellular है, ये भी बात सही है, और ये एंटीबॉडी एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करता है, ये भी बात सही है। तो यहाँ से ऑप्शन सी भी करेक्ट है। तो आपका ऑप्शन सी एक राइट स्टेटमेंट है, करेक्ट नहीं है, राइट स्टेटमेंट है। इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन के लिए हम करेक्ट नहीं बता सकते इसको, स्टेटमेंट राइट है। इसके बाद आपकी नेक्स्ट स्टेटमेंट है Neurospora is used in study of biochemical genetics. Neurospora का हम बायोकेमिकल जेनेटिक्स के अंदर यूज करते हैं, ये भी बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। तो पेनिसिलम वाला जो बताया था वो एक बैक्टीरिया को ग्रो नहीं होने देता है, एंटीबायोटिक्स एक केमिकल प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पे बात करते हैं हम मॉरेल्स और ट्रूफेल्स, ये दोनों जो होते हैं ये पॉइजनस मशरूम नहीं है, म-, ये मशरूम है बट ये पॉइजनस नहीं है, इनको हम खाने के रूप में भी यूज करते हैं। इसलिए यहाँ पे जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो पॉइजनस वाली नहीं होगी, यहाँ पे वो हम खाने के लिए हम यूज करते हैं। अभी थोड़ी देर पहले एक ऑप्शन के अंदर भी ये आया था जहाँ पे मैंने आपको बताया, तो यहाँ से जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो ए वाली है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट बात करते हैं 85 क्वेश्चन। 85 के अंदर देखिए आप, which one of the following Matches is correct. तो आपको देखना है कौन सा वाला इसमें से करेक्ट है। तो सबसे बा-, पहले बात करते हैं म्यूकर की। तो जो म्यूकर होता है वो आपका यहाँ पे देखते हैं करेक्ट है या नहीं है। म्यूकर जो होता है आपका सबसे पहले एस्कोमाइसीट्स के अंदर इसमें दिखाया हुआ, जबकि जो म्यूकर है वो आपका एस्कोमाइसीट्स के अंदर नहीं होता, वो फाइकोमाइसीट्स के अंदर होता है। तो यहाँ से ये भी इनकरेक्ट हुआ, ये मैच नहीं कर रहा। दूसरा आपका एग्रीकस जो है आपका, एग्रीकस की बात करेंगे हम, जो एग्रीकस है बेसिडोमाइसाइट्स के अंदर आता है, बट ये क्या है, ये जो है आपका पैरासिटिक फंगी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे पैरासिटिक दे रखा है, ये पैरासिटिक फंगी नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन भी गलत है। इसके बाद आपका फाइटोफ्थोरा, फाइटोफ्थोरा के अंदर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये दे रखा आपका बेसिडोमाइसीट्स के अंदर, जबकि ये बेसिडोमाइसीट्स के अंदर नहीं आएगा, ये एस्कोमाइसीट्स के अंदर आएगा। इसके बाद है आपका डी अल्टरनेरिया, अल्टरनेरिया के अंदर देखते हैं तो ये ड्यूट्रोमाइसीट्स के अंदर आता है और इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। तो अभी बताया था आपको जो इम्परफेक्ट फंगी होती है ड्यूट्रोमाइसाइट्स, जिसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट, तो यहाँ से जो आपका 85 का जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन डी इज करेक्ट है। इसके बाद है आपका 86, 86 के अंदर आपके which of, which one of the following fungi contain hallucinogens. तो आपकी ये एक प्रॉपर्टी होती है, ड्रग के अंदर ये प्रॉपर्टी होती है, हेलुकिनोजेंस जो ड्रग के अंदर प्रॉपर्टी होती है। तो कौन सी फंगी है जिसका हम ड्रग बनाने के लिए यूज कर रहे हैं हम, तो देखते हैं आपका जो इस ये वाली प्रॉपर्टी होती है आपकी, ना तो इस फंगी के पास में होती है, ना इस फंगी के पास में होती है, ना इस फंगी के पास में होती है, वो प्रॉपर्टी होती है आपकी एमेनिटा मस्केरियाई। तो एमेनिटा मस्केरियाई जो फंगी है उसके पास में हेलुकिनोजेंस प्रॉपर्टी हमें देखने को मिलेगी, और हेलुकिनोजेंस प्रॉपर्टी यहाँ से ये ड्रग बनाने का काम करता है, ये पॉइजनस ड्रग बनाती है एक, जिससे कि ये एक प्रॉपर्टी है। इस जब हम हेलोकिनो-, हेलोकिनोजेंस प्रॉपर्टी वाली ड्रग को लेंगे तो हम एक भ्रम से में आ जाते हैं, ठीक है। इसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन eighty six, eighty seven, which one of the following is true for fungi. तो निम्नलिखित में से कौन सा आपका फंगी के लिए ट्रू है? फंगी हेटेरोट्रॉफ होती है, ये भी बात सही है। और यहाँ पे देखते हैं फंगी के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की कमी होती है, ये बात गलत है, क्योंकि हमने देखा है फंगी के अंदर, फंगी क्या यूकैरियोट्स है, फंगी के अंदर यूकैरियोटिक टाइप की सेल पाई जाएगी और यूकैरियोटिक टाइप की सेल के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पाई जाती है, उनके अंदर लैक नहीं होती है। <clears throat> They lack a rigid cell wall, क्या इनके पास में रिजिड सेल वॉल नहीं होती है? ये भी बात गलत है। जो आपकी फंगी जो होती है, फंगी के जो सेल वॉल बनी है वो काइटिन की बनी है, अभी क्वेश्चन आया था आपका।
काइटिन की बनी होती है और काइटिन जो होता है वो रिजिड होता है, वो कठोर होता है। इसके बाद दे आर फेगोट्रॉप्स, क्या ये फेगोट्रॉप्स हैं? फेगोट्रॉप्स की बात करते हैं तो फेगोट्रॉप्स का मतलब है ये डायरेक्ट बड़े-बड़े मॉलिक्यूल को कंज्यूम कर सकते हैं। तो फंगी ऐसा नहीं करती, डायरेक्ट बड़े मॉलिक्यूल को कंज्यूम नहीं करती है। इसलिए यहाँ से जो आपका जो ऑप्शन है ऑप्शन बी करेक्ट है। जो फंगी है वो हेटेरोट्रॉप है, वो अपने भोजन के लिए दूसरों पर डिपेंड करती है। इसके बाद है आपका क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 88। तो 88 क्वेश्चन पे चलते हैं हम। 88 क्वेश्चन आपका, the pathogen, the pathogen Microsporum responsible for ringworm disease in human belongs. तो हमें देखना कौन सा पैथोजन है जो माइक्रोस्पोरम एक फंगी है। माइक्रोस्पोरम जो फंगी है वो जीनस है, माइक्रोस्पोरम एक फंगी का जीनस है, ठीक है। तो माइक्रोस्पोरम जीनस है फंगी ग्रुप के अंदर आने वाला। तो इसके अंदर देखते हैं कौन सा जो ह्यूमन के अंदर डिसीज करवाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं टेनियाई। तो ये टैप वॉर्म है, टैप वॉर्म एनिमल होता है, ये फंगी नहीं है, ये एनिमल होते हैं। वुचेरिया फिलीरियल वॉर्म ये एनिमल है, ये भी फंगी नहीं है। एस्केरिस ये राउंड वॉर्म है, ये भी एनिमल है, ये फंगी नहीं है। तो आपका ऑप्शन ए, बी और डी ये तीनों एनिमल की कैटेगरी हैं जो कि हमारे वॉर्म के अंदर आते हैं, राउंड वॉर्म, फ्लैट वॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन है वो राइजोपस फंगी होती है जो हमारी बॉडी के अंदर रिंग वॉर्म डिसीज करवाती है, जो हमारी बॉडी के अंदर रिंग वॉर्म के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। तो यहाँ से ऑप्शन सी करेक्ट है। रिंग वॉर्म को हम हिंदी में दाद भी बोलते हैं। हमारी बॉडी पे, हमारी स्किन पे जो छोटे-छोटे दाद हो जाते हैं उनको हम रिंग वॉर्म बोलते हैं। तो जो राइजोपस है हमारी, उसके थ्रू ये एक मोल्ड है, मोल्ड का मतलब फंगी, तो इसके थ्रू क्या होती है आपकी रिंग वॉर्म डिसीज हो जाती है ह्यूमन के अंदर। और इसका जो जेनरा है राइजोपस का वो है आपका माइक्रोस्पोरम। इसके बाद है क्वेश्चन 89, क्वेश्चन 89 को देखिए, ये जो आपका 87 वाला 88 क्वेश्चन है वो आपका मेंस 2011 के अंदर आया है और आपका 89 क्वेश्चन 2010 के अंदर आया है। मैंने सारे क्वेश्चंस को मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हो क्लियरली। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका single cell eukaryotes are include. तो सिंगल सेल यूकैरियोट्स किसके अंदर इंक्लूड होते हैं? तो सबसे पहले बात करें हम सिंगल सेल वाले, हमारे पास में दो किंगडम हमें देखने को मिलेंगे, एक तो है आपका किंगडम मोनेरा, एक है आपका किंगडम प्रोटिस्टा। तो ये कोई किंगडम नहीं है, फंगी किंगडम है। फंगी के अंदर बस यीस्ट ही यूनिसेलुलर है, बाकी सारे आपके मल्टी सेलुलर हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे हम आपका जो किंगडम मोनेरा के अंदर आपके सारे प्रोकैरियोट्स आते हैं और किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर सारे यूकैरियोट्स आते हैं। तो यहाँ पे सिंगल सेल यूकैरियोट्स पूछा है, तो सिंगल सेल वाले जितने भी यूकैरियोट्स, यूकैरियोटिक जो ऑर्गेनिज्म है वो किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर आते हैं। तो यहाँ से आपका ऑप्शन ए इज करेक्ट। इसके बाद आपका membrane bound organelles are absent in, जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनलीज एब्सेंट होती हैं वो किसके अंदर होती हैं? तो देखिए यहाँ पे मेम्ब्रेन से ऑर्गेनलीज क्या है, सेल के अंदर जो छोटे-छोटे कंपार्टमेंट पाए जा रहे हैं, जैसे आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, न्यूक्लियस है, और या फिर आपका लाइसोसोम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, वो सारे ऑर्गेनलीज हैं। अगर वो उनके एक लेयर जो बनी हुई है, वो मेम्ब्रेन की अगर वो लेयर बनी हुई है, तो हम देखते हैं यूकैरियोट्स के अंदर वो प्रेजेंट होते हैं और प्रोकैरियोट्स के अंदर वो क्या होते हैं आपके मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनलीज एब्सेंट होती है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कौन सा यूकैरियोट का एग्जाम्पल है, कौन सा प्रोकैरियोटिक का एग्जाम्पल है। तो सैक्रोमाइसिस सर्विसिस एक फंगी है और फंगी किसके अंदर आते हैं, यूकैरियोटिक के अंदर आते हैं। तो यहाँ से ये भी गलत है आपका। स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया है, क्या है, बैक्टीरिया है। स्ट्रेप्टोकोकस आपका बैक्टीरिया है और ये किसके अंदर आता है आपका, ये आता है आपका स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया जो है किंगडम मोनेरा के अंदर, और किंगडम मोनेरा के अंदर प्रोकैरियोट्स हैं सारे, तो वहां पे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म एब्सेंट होती है। तो यहाँ से इसका जो आंसर है वो बी सही है। क्लेमाइडोमोनास की बात करेंगे तो ये एक एल्गी की क्लास है। अब इसको प्रो-, प्रोटिस्टा के अंदर रख दिया गया है, इस एल्गी को प्रोटिस्टा के अंदर, बट ये कैसी है, इसके पास में मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म पाई जाती हैं। प्लाज्मोडियम भी आपको देखने को मिलेगा किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर, ये भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म। तो यहाँ पे स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया एक बैक्टीरिया का नाम है, स्ट्रेप्टोकोकस एक जीनस का नाम है जिसमें बहुत सारे बैक्टीरिया आते हैं और बैक्टीरिया के अंदर जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म होती है वो एब्सेंट होती हैं। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 में black stem rust of wheat. तो वीट के अंदर, गेहूं के अंदर एक बीमारी लग जाती है जो कि फंगी के द्वारा होती है। वो कौन सी फंगी के द्वारा होती है, किसके कारण होती है, ये पूछा आपका। उसमें रस्ट लग जाता है, मतलब ब्लैक स्टेम बन जाती है, काली काली स्टेम हो जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं कौन सी, अल्टरनेरिया, अस्टिलेगो, जेंथोमोनाज और आपका पिशुनिया। तो यहाँ पे जो आपका, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो आपका है पिशुनियाई ग्रेमिनिस। तो पिशुनियाई जो ग्रेमिनिस होती है ये एक वीट के अंदर बीमारी फैलाती है, जिस बीमारी को हम बोलते हैं रस्ट, रस्ट ऑफ वीट। तो उसकी स्टेम के अंदर भी लग जाती है बीमारी, उसको काला काला कर देती है, लीव्स के अंदर भी हो जाती है, ठीक है, सीड वीड वगैरह सब के अंदर हो सकती है, फ्लावर के अंदर भी हो सकती है। इसके बाद बात करते हैं हम 92 क्वेश्चंस पे। Which one is the wrong pairing for the disease and its causal organism. तो हम देखेंगे यहाँ पे कौन सा है जो रॉन्ग पेयरिंग वाला है। तो इसके बारे में तो अभी बात की थी, ये तो सही पेयर है आपका। नेक्स्ट है आपका loose smut of wheat Ustilago nuda. इसके बाद है आपका, इस ऑप्शन को बाद में बात करते हैं इसके बारे में, पहले इसको देखते हैं अगले वाले ऑप्शंस को, शायद आपका आंसर यही हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका option C root knot of vegetables. तो वेजिटेबल्स के अंदर रूट नोट की डिसीज होती है, मेलिडोगाइन के द्वारा होती है, बिल्कुल सही है आपका, ये भी सही है।
जो स्टेटमेंट है वो सही है, हम यहाँ पे रॉन्ग पेयर वाली देख रहे हैं। इसके बाद है यहाँ पे आपकी जो ऑप्शन बी है, बी के बारे में बात करते हैं। जो 92 का जो ऑप्शन है, ऑप्शन करेक्ट जो है वो सी है, ठीक है, जो रॉन्ग जो है वो सी है। जो वीट के अंदर जो लूज स्मट होती है वो यहाँ पे ये भी ऑप्शन, ऑप्शन आपका करेक्ट है 92 का। जो इनकरेक्ट है यहाँ पे जो पटेटो के अंदर लेट ब्लाइट जो होता है वो आपका अल्टरनेरिया सेलोनाई के द्वारा नहीं होता है, ठीक है, तो वो आपका अल्टरनाई सेलोनाई के द्वारा नहीं होता, वो जो होता है वो फाइटोफ्थोरा के द्वारा होता है। तो फाइटोफ्थोरा के बारे में अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था हमने। तो जो फाइटोफ्थोरा फंगी जो होती है उसके द्वारा पटेटो के अंदर लेट ब्लाइट डिसीज होती है, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन ए भी सही था, ऑप्शन बी की स्टेटमेंट भी सही थी, ऑप्शन सी की स्टेटमेंट भी सही थी, लेकिन ऑप्शन डी की स्टेटमेंट गलत थी, इसलिए यहाँ पे रॉन्ग पेयर पूछा है और रॉन्ग पेयर के लिए आपका option D is correct of this question. इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन डी सही है। इसके बाद बात करते हैं 93 क्वेश्चन की। Which pair of the following belong to basidiomycetes. तो आपके यहाँ पे देखते हैं कौन सा आपका बेसिडोमाइसाइट्स से पेयर करता है। तो पेयर के लिए देखते हैं हम यहाँ पे सबसे पहले पफबेल्स, क्लेबसेप्स। तो हमें बेसिडोमाइसीट्स के अंदर देखना है। तो आपको मैं बता दूँ बेसिडोमाइसीट्स के अंदर आपका, अ, जो पफबेल होते हैं वो बेसिडोमाइसीट्स के अंदर आते हैं, क्लेबसेप्स होते हैं बट, और पीजी, अ, पीजीजा जो होते हैं और आपके मॉर्केला जो होते हैं ये आपके जो आते हैं वो एस्कोमाइसीट्स के अंदर आते हैं, ठीक है। तो ये आपके एस्कोमाइसीट्स के अंदर आते हैं, इसलिए यहाँ पे जो आपका नेस्ट फंगी जो है, नेस्ट फंगी और आपकी पफ बेल्स जो हैं वो दोनों बेसिडोमाइसीट्स के अंदर आते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है जो बेसिडोमाइसीट्स से बिलोंग करने वाली नेस्ट फंगी और पफ बेल्स ये दोनों आती हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये गलत था, यहाँ से ये गलत था, यहाँ से ये गलत था आपका, तो इसलिए पहले तीन ऑप्शन गलत है और लास्ट वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो आपका है 94 question, which of the following environmental condition are essential for optimum growth of mucor on a piece of bread. तो ब्रेड के पीस की बात करते हैं यहाँ पे जो म्यूकर है वो कैसे मीडियम में ग्रो होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो म्यूकर होता है आपका टेम्परेचर ऑफ अबाउट 25 डिग्री सेल्सियस, उसके लिए 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए, ये बात बिल्कुल सही है। टेम्परेचर 5 डिग्री सेल्सियस गलत है, उसको जो टेम्परेचर चाहिए वो 25 से 30 डिग्री सेल्सियस पर ग्रो हो सकती है। नेक्स्ट है आपका relative humidity of about 5%, उसके लिए 5% ह्यूमिडिटी चाहिए, बिल्कुल गलत। उसके लिए जो ह्यूमिडिटी चाहिए वो 90 से 95% तक चाहिए, इसलिए आपका यहाँ पे डी भी स्टेटमेंट सही है।
और उसके लिए आपको ब्राइट प्लेस नहीं चाहिए, उसके लिए आपको सैडी प्लेस चाहिए। इसलिए आपका यहाँ से ए, डी और ई ये तीन यहाँ पे सही हैं। तो अब देखते हैं हम कौन से ऑप्शन के अंदर ए, डी और ई हमें सही मिलते हैं। तो यहाँ पे आपका ए, डी और ई जो सही है वो ऑप्शन सी के अंदर सही है। तो 94 का जो ऑप्शन सी करेक्ट है, 94 का जो ऑप्शन है वो आपका सी करेक्ट है। वन मिनट, 94 का ऑप्शन सी करेक्ट। इसके बाद है आपका 94 question, which fungal disease, which fungal disease spread by seed and flowers. तो कौन सी फंगल डिसीज है जो सीड के द्वारा भी और फ्लावर के द्वारा भी स्प्रेड हो सकती है? तो यहाँ पे बात करेंगे हम, ये जो होती है ये, अ, वीट के अंदर होती है ये बीमारी, और ये जो लूज स्मट जो बीमारी होती है जिसके बारे में भी बात की थी हमने, इससे पहले कई क्वेश्चन भी आए हैं। तो आप देख रहे हो क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट है। ये सारे जो क्वेश्चन बन रहे हैं ओनली ऑन एनसीईआरटी से बन रहे हैं सारे क्वेश्चन। मोस्टली आपको नाइन्टी परसेंट, एट्टी फा-, एट्टी से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो देखने को मिलेंगे वो एनसीईआरटी से मिलेंगे। और ये सारे मैंने केवल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराए हैं। तो आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन है neet के लिए वो biology में बेस्ट ऑप्शन आपके लिए, अगर आप एनसीईआरटी लाइन टू लाइन पढ़ते हो तो आप 100% biology को क्वालिफाई कर जाएँगे। biology के अंदर आप 300 अबव मार्क्स ले सकते हैं अगर आप अच्छे से एनसीईआरटी को रीड करते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए करेक्ट है। तो लूज स्मट जो होता है वीट के, वीट के अंदर वो सीड के थ्रू और फ्लावर के थ्रू भी फैल जाता है, ये फंगल डिसीज है आपकी। इसके बाद आपका 96 question, which of the following secretion toxin during storage condition of crop plant. तो क्रॉप प्लांट की कंडीशन में कौन सा जो है वो टॉक्सिन सीक्रेट करता है? तो यहाँ पे जो टॉक्सिन सीक्रेट करता है आपका पेनिसिलम। पेनिसिलम क्या है? फंगी है जो एंटीबायोटिक मतलब एक तरीके से, अ, केमिकल सीक्रेट कर रही है, जो कि टॉक्सिन केमिकल होते हैं। <clears throat> एस्परगिलस जो है वो भी टॉक्सिन सीक्रेट करने का काम करता है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं, यहाँ पे 96 क्वेश्चन के अंदर जो ऑफिशियली जो आंसर दिए गए थे वो आपको दोनों आंसर दिए गए थे, ऑप्शन ए बी और बी बी। तो इस क्वेश्चन के दोनों आंसर सही है, ऑप्शन ए बी और बी बी। जो आपका एस्परगिलस होता है ये राइस क्रॉप के अंदर डिसीज कराता है, और जो पेनिसिलम होता है ये फ्रूट्स क्रॉप्स के अंदर और वेजिटेबल क्रॉप्स के अंदर डिसीज कराता है। तो इसलिए दोनों क्वेश्चन जो है वो सही थे, दोनों ऑप्शन जो है वो सही हैं, ए और बी 96 क्वेश्चन के। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन 97, 97 क्वेश्चन की बात करते हैं हम। Black rust of wheat is caused by, तो जो आपका है ब्लैक रस्ट है Black rust of wheat is caused by, तो वो किसके द्वारा होता है? ये क्वेश्चन अब अगेन रिपीट हो चुका है, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, तो आप समझ सकते हो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार क्वेश्चन देख रहे हैं हम। तो जो ब्लैक रस्ट होता है वो आपका पुशीनिया के थ्रू होता है, आपको अभी पढ़ाया है कई बार, तो यहाँ पे ऑप्शन जो ए है वो सही है, 97 का option A is correct. Next है आपका columella is a specialised structure found in the sporangium of, तो कौन से किसके अंदर जो आपको ये स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगा, कौन सा, कोलुमिला। तो ये जो स्ट्रक्चर होता है ये रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है आपका, और यहाँ पे जो इसका जो आंसर है वो आप, आपका आंसर सी सही है, राइजोपस। तो राइजोपस के अंदर हमें कोलुमिनल जो स्ट्रक्चर है वो कोलुमिला, तो ये स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है, और ये स्ट्रक्चर इसके लिए रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर एक तरीके से रिप्रोडक्टिव पार्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 99, पुशीनिया फॉर्म्स। तो पुशीनिया जो होता है वो फॉर्म्स करता है, क्या करता है, फॉर्म्स यूरिडियाई एंड, तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो यहाँ पे जो बताऊँ मैं आपको, तो यहाँ पे आपको बारबेरी और बारबेरी, तो ये दोनों तो ऑप्शन बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि वो वीट के अंदर डिसीज करा रहा है, ठीक है, इस प्लांट के अंदर डिसीज नहीं करा रहा है, वो वीट के अंदर डिसीज करा रहा है, इसलिए हम यहाँ से देखते हैं तो वो जो प्लांट जो वी, अ, पुशीनिया ये होता है वो आपका टीलिया और यूरिडियाई, टीलिया और यूरिडियाई दो टाइप के केमिकल टॉक्सिक सब्सटेंस की फॉर्म में वहाँ पे रिलीज होता है, जिससे कि वो बीमारी फैलाने का काम करता है वीट के अंदर। तो आ, यहाँ से जो आपका 99 का जो ऑप्शन ए है वो सही है। इसके बाद है हंड्रेड सौवें क्वेश्चन का देखते हैं हम यहाँ पे, mycorrhiza is correctly describes as, तो माइक्रोराइजा के लिए हम कौन सी करेक्ट, करेक्ट एक्सप्लेन है, तो देखते हैं अब यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो आप एक बार अनुमान लगाइए, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं बताता हूँ आपको क्या है। Parasitic association with root and some fungi, तो पैरासिटिक तो होता ही नहीं है। दूसरी बात, symbiotic relationship between fungi and root of some higher plant, तो आपका बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, बिल्कुल सही है। ये फंगी होती है, मतलब ये फंगी और रूट कुछ हायर प्लांट, जैसे कि आपका साइकस पाइनस प्लांट है, तो उनकी रूट के साथ में ही एसोसिएट होके रहती है कुछ फंगी, उस स्ट्रक्चर को जो नाम देंगे हम वो नाम देंगे माइक्रोराइजा। जैसे लाइकन है, लाइकन में क्या होगा, एल्गी और फंगी रहती है। माइक्रोराइजा के अंदर क्या होता है, फंगी और हायर प्लांट की रूट में रहती है, तो उस स्ट्रक्चर को हम माइक्रोराइजा बोलते हैं। इसके बाद है आपका क्वेश्चन नंबर 101, तो इसको देखते हैं हम यहाँ पे। ये क्वेश्चन आपका 1995 के अंदर देखने को मिला हमें। The black rust of wheat is fungal disease, तो ब्लैक रस्ट जो डिसीज है वो किसके द्वारा होती है? तो ये क्वेश्चन तीसरी बार आया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये सारा का सारा जो आपको मोस्टली क्वेश्चन दिख रहे हैं टिप टू टिप एनसीईआरटी से उठा के रख दिए हैं, एनसीईआरटी की लाइन उठा के रखी हुई है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको पता है ऑप्शन बी यहाँ से सही है।
तो आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर आपको सारे क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो दोबारा से वीडियो को देखें, और इससे पहले के जो पार्ट हैं सारे वो उनकी मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, आप प्लेलिस्ट में जाए और वहाँ से आप सारे क्वेश्चंस को देख सकते हो, सारे क्वेश्चंस को रीड कर सकते हो जो 2020 तक के neet previous year questions के अंदर आए हैं। तो इसी तरीके के क्वेश्चन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें और साथ में ही एनसीईआरटी पढ़ने के लिए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो के सारे क्वेश्चंस अच्छे लगे हैं तो मुझे प्लीज़ कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks to watching my video.